गुड मॉनिंग गाइज बेरी गुड मॉनिंग कैसे हैं आप सब लोग ठंडी की शिर्वात हो रही है ना मुझे भी देखके लग रहा होगा आप लोगों को कहां देखिए मेरी कैफ सब आ गई है और मेरा ये वाला स्वेटर भी निकल आया है जो सबसे जादा गरम है इसी को मैं जब ज़्यादा ठंडी होती है तो मैं यही वाला पहनती हूं ज़्यादतर मॉर्निंग के टाइम में सुबह सुबह ठंडी होती है तो बस यह देखिए इसमें मेरे काम भी हो जाते हैं क्योंकि ये इतनी स्लीव से इसकी इतनी है और ये फुल देखिए कितनी इसकी लें तब तो किचिन में काम करते समय मैं ये वाला setup है आपसे मेरी एक humble request है मैं बहुत ज़्यादा आपसे request कर रही हूं कि मैं इतनी महनत करती हूं मैं इतनी महनत करती हूं वीडियोस बनाने में और आप लोगों तक अपने वीडियोस पहुचाने में तो प्लीज मुझे आप लोग ज़्यादा शेयर करिए आप लोगों को पहले से मैं थैंक्स बोलना चाहूंगी जो लोग भी मेरे वीडियोस को शेयर करेंगे ज्यादा से जादा लाइक करेंगे और प्लीज कॉमेंट्स करके जरूर बताइए कि आप लोग कहां कहां से मेरे वीडियोस को देखते हैं और आप लोग को वीडियोज कैसे लगते हैं, आप लोग वीडियोज में और क्या क्या देखना चाहते हैं, तो प्लीज जरूर बताइए, और हम मिलते हैं फिर थोड़ी देर में. आज देखिए, मैं गाजर, हरी मिर्ची और मूली का अचार बना रही हूँ, और इसमें मैं अद्रख भी डालूंगे, इन सारी चीजों को मैंने छील के, धो के, साफ करके, सुखा के, और अच्छे से देखिए, इस तरीके से कट कर लिया है, इतने बड़े-बड़े पीसे में और हरी मिर्च को भी चीर के दो पीस में कर लिया है, ये सारी cutting करके मैंने ready कर लिया है, और अब मैं क्या करने वाली हूँ, कि मूली को और गाजर को, इसको मैं क्या करूँंगी, microwave करूँंगी, ये देखिए, मैं जो microwave की plate है, उस में रख रही हूँ, और नहीं तो हम polythin में बांद के भी रख सकते हैं ये मैंने गाजर को रख दिया है पॉलिथिन में बांद कर केवल दो मिनट के लिए और दो मिनट में ही हमारी गाजर रेडी और हमने फिर इसके बाद में दुबारा से मूली को रख दिया है मूली भी हमारी रेडी हो गई है दो मिनिट में बहुत ही बढ़ा रहती है, बहुत ज़्यादा पकती नहीं है और बहुत कच्ची नहीं रहती है, क्रंची क्रंची रहती है तो ये देखिए धुआ निकल रहा है धुआ आप लोग देख सकते हैं गाजर और मूली हमारी रेडी हो चुकी है बढ़िया पक गई है ये और इसमें अब हम मिला देंगे अद्रह और उसके उपर से डाल देंगे हम इसी में हरी मिर्ची थोड़ी सी हम हलका सा ठंडा हो जाने देंगे इसको और बस इसके बाद हम देखिए इसमें क्या-क्या मसाले मिलाएंगे तो इसमें मसाले में मिलाने वाली हूँ ये मैंने मसालानी उठा ली है और नमक डाल दिया है आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डाल सकते हैं नमक कम नहीं रहना चाहिए अचार में तो होती है केवल हरी मिर्च का उसमें टेस्ट आता है बलकि तीखापन नहीं रहता है और इसके मसाले को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है सारी सबजियों के ऊपर मसाले की कोटिंग आज गई है और अब मैं क्या करूंगे मैं करने वाली हूं इसको मसाला मिलाओंगी हाँ देख आप क्या मिलाओंगी वो देखिए इसके बाद मैं इसमें नीवू का रस जी हाँ वो बड़े बड़े दो नीवू का रस मैंने निकाला और ये मैंने डाल दिया इसमें नीवू का रस और इसके बाद भी अभी कुछ तो और भी मिलाया जाएगा शायद तो वो भी आप ही हूँ बस जितना मैंने नीवू का रस लिया था उतना ही मैंने सरसों का तेल ले लिया है इसको कर देगे हम बहुत अच्छे से mix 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 और mix और पूरा mix करने के बाद फिर इसमें एक चीज अभी और भी जाने वाली है और वो क्या है वो है सिर्का जी हां वाइट वेनेगर सफेज सिर्का हम इसमें मिलाएंगे थोड़ा सा ये देखिए एक स्पून भरके मैंने सिर्का मिला दिया है दुबारा से करेंगे अच्छे से मिक्स और बढ़िया कलर्फुल बढ़िया अचार बनकर